फ्रेंड्स, अगर आप भी हैं मैंगो शेक और आम रस के शौकीन तो ये वीडियो आपके लिए है ख़ास। तो आओ देखते हैं मैंगो शेक आम रस कैसे बनता है। तो मैंगो शेक बनाने के लिए मैंने लिए हैं आम, ये पके हुए आम हैं। आजकल मौसम आ चुका है आम का और मार्केट में बहुत ज़्यादा आम आए हुए हैं। इसकी बहुत सारी रेसिपीज़ बनती हैं, मैंने बहुत सी रेसिपीज आप लोगों के साथ शेयर की है, बट आज मैं शेयर कर रही हूँ आप लोगों के साथ आम रस, एक तरह का नॉर्मल सा मैंगो शेक। तो चलो इसे बनाने के लिए मैंने क्या क्या किया। तो ये वही आम है जिसमें से मैंने एक आम को इस तरह छोटा छोटा कट कर लिया है। और ये है मेरे पास बादाम जिसको मैंने भिगो के छील लिया है, चीनी, टूटी फ्रूटी, रूह अफ़ज़ा और ये मेरे पास फुल क्रीम दूध। तो अब हम सबसे पहले लेंगे एक मिक्सी का जार और इस जार में डाल देंगे वही आम जिनको हमने छोटा छोटा कट करके रखा हुआ है। एक छोटा सा पीस हम आम का बचा लेंगे जो हमें बाद में डेकोरेशन करने के काम आएगा। और ये है मेरे पास चीनी, आप अपने टेस्ट के हिसाब से चीनी कम और ज़्यादा डाल सकते हैं। और ये है सबसे मेन ज़रूरी दूध। आप किसी भी तरह का दूध यूज़ कर सकते हैं, चाहे वो फुल क्रीम हो या टोन्ड हो, पर पहले आप कम दूध ही डालें। और अब इसे चिल्ड करने के लिए इसमें हम डालेंगे आइस क्यूब्स। आप चाहें तो क्रश आइस भी डाल सकते हैं, आइस क्यूब्स भी। तो मेरे पास है ये आइस क्यूब्स, जिन्हें डाल के हम इसे अब मिक्सी पे चला देंगे। हमें मिक्सी पे डालकर इसका एक स्मूथ सा पेस्ट बनाना है। तो जितने मैं उसका पेस्ट बनाती हूँ तो ये है मेरे पास कुछ डेकोरेशन की चीज़ें। तो सबसे पहले हम यूज़ करेंगे रूह अफ़ज़ा। तो एक गिलास लेंगे, उसमें कुछ तरह इस तरह से रूह अफ़ज़ा कॉर्नर्स पे लगा देंगे, जिससे हम अपना इसमें आम रस डालेंगे तो वो दिखने में तो अच्छा लगेगा ही और हमारा ग्लास और ज़्यादा कलरफुल लगेगा मैंगो शेक में। तो इस तरह से ये देखो मैंने सारा रूह अफ़ज़ा ग्लास में लगा दिया है ऊपर से डिप करते हुए। तो ये चारों तरफ से देखो कितनी अच्छी सी लाइनें बन रही है। तो ग्लास हमारा बिल्कुल हो गया है ना चेंज। तो इस तरह से देखो कितना शाइन कर रहा है रूह अफ़ज़ा लग जाने से। और ये जो मेरे पास बादाम थे इनको मैंने पतला पतला कट कर दिया है। और ये है मेरे पास टूटी फ्रूटी। तो इधर हमारा मैंगो शेक आम रस भी बनके हो गया तैयार। तो उसे इस तरह से देखो हम डालेंगे अब अपने ग्लास में। तो कितना स्मूथ, और ये देखो इसमें कुछ आइस के पीसेस और थोड़े छोटे मोटे आम के पीसेस हैं। तो इसे हम कहते हैं आम रस। तो आप चाहो तो इसे आम रस, मैंगो शेक कुछ भी कह सकते हो। तो सबसे पहले मैं इसके टॉप पे डाल दूँगी एक आइस क्यूब और उस पर फिर से डालूँगी मैं इस तरह टॉप पर रूह अफ़ज़ा। रूह अफ़ज़ा आइस क्यूब पे डालने से वो चारों तरफ फैल जाएगा और दिखने में और ज़्यादा टेस्टी यम्मी लगने लगेगा। और ऊपर से कुछ इस तरह से डाल दें आप बादाम की कतरन और ये टूटी फ्रूटी। तो इस तरह से हमारा आम रस बन के हो गया एकदम परफेक्ट तैयार, बिल्कुल बाज़ार जैसा, जैसा मिलता है हमें बाज़ार के ठेलों पे। अगर आपको मेरे आम रस की रेसिपी पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को लाइक करें, comment करें, शेयर करें और एंजॉय करें दो मिनट आम रस मैंगो शेक की recipe. Bye bye, see you, take care, stay home, stay safe, enjoy Geeta Singh recipes, see you.